हेलो दोस्तों, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की इस video में हम आपका Generic Elective Political Science का एक सब्जेक्ट है जिसका नाम है Ideas in Indian Political Thought. तो आज आपके इस सब्जेक्ट के Unit 1 को हम पढ़ेंगे। Unit 1 का फर्स्ट लेक्चर आज की इस video में हम देखेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार आप playlist को देख लेना। playlist अगर आप देखेंगे तो आपको सारी बातें समझ में आएंगी। playlist में आपको वीडियोस मिल जाएंगी, आप डिस्क्रिप्शन में आपको playlist का लिंक दे दिया जाएगा। देखिए दोस्तों, सिंपल सी बात है, यहाँ पर हम समझ रहे हैं कि Ideas in Indian Political Thought में Unit 1 में हम बात करेंगे आज कौटिल्य के अनुसार जो धर्म और दंड के बारे में जो बातें बताई गई हैं वो हम यहाँ पर करेंगे। लेकिन यहाँ पर अभी थोड़ा डीपली हमें पढ़ना है या समझना है कि आखिर हमें पढ़ना क्या-क्या है। आप यहाँ पर ये समझिए कि Unit 1 का नाम तो दे दिया गया है कि कौटिल्य और धर्म और दंड, लेकिन आपको क्या-क्या आज के इस video में पढ़ना है या आपको इस यूनिट में पढ़ना है, इसको पहले आप समझ लो, तभी आपको आगे की सारी बातें समझ में आएंगी। तो सबसे पहले हम इसे ही समझते हैं। देखिए Unit 1 है ये। Unit 1 की अगर हम बात करें तो कौटिल्य के धर्म और दंड के बारे में अगर हम बात करें तो हमें बहुत सारी बातें करनी है। कौटिल्य ने एक किताब लिखी थी अर्थशास्त्र, और कौटिल्य की ये जो बुक है अर्थशास्त्र, इसका नाम अर्थशास्त्र है, यानी कि आप इंग्लिश में से इकोनॉमी समझ सकते हैं, लेकिन ये गलत होगा। ये अर्थशास्त्र इस बुक का नाम है, लेकिन इसका मतलब इकोनॉमी नहीं है, इसका मतलब पॉलिटिकल साइंस है। ये जो बुक है कौटिल्य की, ये पॉलिटिकल साइंस, ये राजनीतिक विज्ञान से संबंधित है और इसीलिए आप कौटिल्य को पढ़ रहे हो, ठीक है। ब-, नाम, नाम से कंफ्यूज मत होना। अर्थशास्त्र इसकी पुस्तक का नाम है कौटिल्य की, लेकिन कौटिल्य की इस बुक का मतलब राजनीतिक शास्त्र, राज, इसका संबंध राजनीति शास्त्र से ही है। अब हमें आज के इस चैप्टर में, आज के इस यूनिट में हमें बात करनी है कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र की क्या विशेषताएं, मतलब कौटिल्य की जो किताब है उसकी विशेषताएं क्या-क्या हैं, उसमें कौन-कौन सी चीज़ शामिल हैं। और हमें इस यूनिट में कई सारी बातें करनी है। इस यूनिट में हमें समझना है कि कौटिल्य ने राज्य के सिद्धांत के बारे में क्या-क्या बातें कही हैं। जैसे कि कौटिल्य ने हमें राज्य रा-, बताया है कि जो राज्य है वो धर्म के अक-, अनुसार ही चलेगा। तो कौटिल्य ने धर्म की बात की है। अब ये धर्म क्या है इसे भी हम समझेंगे। इसके साथ ही राज्य के स्वरूप के बारे में हमें बात करनी है कि कौटिल्य ने किस तरह के राज्य के स्वरूप की बात की है। जैसे कि कौटिल्य ने राजतंत्र की बात की है। कौटिल्य ने हमें राज्य की उत्पत्ति के बारे में भी बताया, तो हमें वो भी पढ़ना है इस यूनिट में। इस यूनिट में हमें सप्तांग सिद्धांत को भी पढ़ना है। कौटिल्य ने एक स्टेट को शरीर के अंगों से जोड़ने का प्रयास किया है। जैसे एक शरीर होता है, उसका सर होता है, पैर होता है, हाथ होता है, तो कौटिल्य ने भी कहा है कि एक जो राज्य होता है, एक स्टेट जो होता है, उसका भी सर होता है, उसका भी पैर होता है। इसके अलावा कौटिल्य ने एक थ्योरी दी थी, राज्य के मंडल की थ्योरी, मंडल का सिद्धांत, तो इसे भी हमें इस यूनिट में समझना है।
तो यहाँ पर आपको आप समझ पा रहे हैं कि ये जो यूनिट है आपकी वो बहुत बड़ी है। इसके अलावा कौटिल्य के दंड के सिद्धांत को हमें समझना है, कौटिल्य की गुप्तचर्या जो खुफिया एजेंसी वगैरह के से संबंधित जो व्यवस्था है कौटिल्य ने बताई उसके बारे में हमें पढ़ना है। इसके लास्ट में हमें बात करनी है कि कौटिल्य और मैकियावेली में क्या अंतर है, क्या समानताएं हैं, क्या चीज़ें हैं, इसके बारे में हमें यहाँ पर समझना है। देखो मैकियावेली एक नया विचारक है, ज़्यादा पुराना नहीं है, ये लगभग पाँच छः सौ साल पुराना विचारक है। जबकि कौटिल्य की अगर हम बात करें तो कौटिल्य दो हज़ार साल, बाईस सौ साल पुराना विचारक है। तो दोनों में क्या समानताएं हैं ये हमें पढ़ना है, समझना है। मैकियावेली यूरोप से संबंधित है और कौटिल्य भारत से संबंधित है। तो यहाँ तक आपको एक बात समझ में आई होगी कि हमें कौन-कौन सी मतलब बातें इस यूनिट में कवर करनी है। इसका नाम छोटा सा दिख रहा है धर्म और दंड, लेकिन हमें यहाँ पर सारी बातें करनी है जो कौटिल्य ने हमें बताई हैं। सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हम बात कर रहे हैं, आउट ऑफ सिलेबस नहीं। इसके लिए मैं आपको बता दे रहा हूँ यूनिट वन का जो लेक्चर वन होगा, जो यूनिट वन का लेक्चर वन है आज का जो जिसमें हम बात कर रहे हैं, तो इसमें हम मेनली बात करेंगे कौटिल्य के अर्थशास्त्र की, और जितनी भी बातें हैं इसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियोस playlist में मिल जाएंगी, वो आपको काफ़ी बेहतर तरीके से समझाएंगी सारी बातें। तो आइए बिना देरी के हम बात करते हैं कौटिल्य के अर्थशास्त्र की प्रमुख विशेषताओं की। तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र की अगर हम विशेषताओं की बात करें, कौटिल्य की ये जो किताब है अगर हम इसकी विशेषताओं की बात करें तो इसमें मानव मूल्यों के भौतिक दृष्टिकोण की ओर प्रबल प्रवृत्ति की ओर संकेत किया गया है। मतलब जो मानव मानव लक्ष्य है, मानव जो मानव का जो लक्ष्य होता है वो एक भौतिक समृद्धि की ओर होता है, तो इसकी ओर इसने संकेत दिया है। इसके अलावा ये जो अर्थशास्त्र है इसकी एक विशेषता है कि इसमें राज्य के सप्तांग के सिद्ध राज्य के सप्तांग सिद्धांत की बात की गई है कि राज्य को सात अंगों में बांट दिया गया है, जैसे शरीर के अंग होते हैं तो वैसे ही राज्य के भी सात अंग हैं, इसमें इसको बांटा है। अब ये क्या है इसे हम नेक्स्ट लेक्चर्स में कवर करेंगे। शासक के प्राधिकार और कार्यों की विस्तृत विवेचना। ये जो कौटिल्य की अर्थशास्त्र है, कौटिल्य का ये जो अर्थशास्त्र है, ये हमें शासक के अधिकारों के बारे में बताता है। ये बताता है कि एक शासक के क्या अधिकार हैं और, और उसके क्या कार्य हैं। जैसे कि एक शासक का प्रमुख कार्य है कि वो अपने राज्य में व्यक्तियों की सुरक्षा करे, तो ये ये काफ़ी विस्तृत विवेचना करता है। इसके अलावा कौटिल्य के अर्थशास्त्र की एक प्रमुख विशेषता है कि कौटिल्य का अर्थशास्त्र लोगों के रक्षण, धर्म के बचाव के साधन के रूप में दंड की केंद्रीयता, दंड को प्रायः विधि के पर्याय के रूप में देखा जाता है। मतलब कौटिल्य के अर्थशास्त्र में हमें दंड देखने को भी मिलता है। मतलब दंड को आप नियमों के रूप में समझ सकते हैं। जैसे कि मान लो अगर कोई नियम तोड़ अगर कोई नियम तोड़ेगा तो उसको पनिशमेंट मिलेगी, तो दंड को आप समझ सकते हैं कि पनिशमेंट की व्यवस्था भी कौटिल्य के सिद्धांतों में की गई है। एक राज्य के अंतर्गत शांति व्यवस्था को बनाए रखने के लिए, धर्म को बनाए रखने के लिए, धर्म क्या है, कर्तव्य की व्यवस्था है, इसे अब आगे समझेंगे। तो इन सभी चीज़ों को बनाए रखने के लिए दंड की व्यवस्था की गई है।
जैसे पुलिस का आज हम देखते हैं ना, पुलिस का डर दिखाया जाता है सरकार के द्वारा ताकि व्यवस्था बनी रहे, तो उसी तरह कौटिल्य ने भी दंड की बात की है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र की अगली विशेषता है कि कौटिल्य की पुस्तक में हमें भू राजनीतिक चिंताओं पर पहली बार एक विस्तृत विवेचना देखने को मिलती है। अंतर्राज्यीय संबंधों की झलकियाँ प्रदर्शित होती हैं। मतलब एक अंतर्राज्य, एक एक स्टेट में जो राज संबंध होते हैं, एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जो एक दूसरे साम्राज्य में जो संबंध होते हैं, उससे उसके बारे में कई सारी चीज़ें हमें दिखाई देती हैं। यहाँ एक बात याद रखना दोस्तों, चलो कोई नहीं, आगे बताऊंगा मैं आपको। अभी बात आगे बात करें तो अर्थशास्त्र की एक अगली विशेषता यह है कि सापेक्षिक नैतिकता का मुद्दा केंद्र में, राजधर्म सामान्य समय के दौरान और अपधर्म आपातकाल के दौरान के बीच में अंतर बहुत प्रमुख है, मुखर है। देखिए जो अर्थशास्त्र है कौटिल्य का, कौटिल्य की इस बुक की एक विशेषता ये भी है कि इस किताब में कौटिल्य ने एक सापेक्षिक नैतिकता को सामने रखा है। सापेक्षिक नैतिकता का मतलब है कि जब परिस्थितियां सामान्य होंगी, जब आम जीवन आराम से चलता रहेगा, जब कोई विपत्ति नहीं आएगी, कोई आपातकाल, कोई इमरजेंसी नहीं आएगी, इमरजेंसी समझ रहे हैं ना, जब कोई युद्ध वगैरह नहीं हो रहा है, सामान्य स्थिति है, अकाल वगैरह नहीं, अकाल वगैरह नहीं पड़ा है, सब कुछ सामान्य रूप से चल रहा है, तो जब सामान्य स्थिति होगी तो राजधर्म के तहत शासन किया जाएगा। मतलब जो राजा होगा वो धर्म से बंधा होगा, वो अपने कर्तव्यों को निभाएगा पूरी तरह और कोई भी अनैतिक काम नहीं करेगा। लेकिन अगर कोई आपातकाल की स्थिति आ जाए तो राजा अगर चाहे तो वो अपधर्म यानी कि धर्म से हटकर भी कोई काम कर सकता है, नैतिकता से परे भी जाकर वो कुछ कर सकता है। जैसे कि वो संपत्ति को ले सकता है लोगों की अपने अंडर में, अगर ज़रूरत पड़े पूरे स्टेट को, आपातकाल का टाइम चल रहा है, तो ये सारी चीज़ें हैं। जैसे कि कौटिल्य ने यहाँ साफ तौर पर हमें दिखाई देता है कि कौटिल्य ने नैतिकता की बात की है कि राज्य को नैतिक रूप से ही सारे कार्य करने चाहिए, लेकिन फिर भी अगर ज़रूरत पड़े तो नैतिकता को भी दूर रख देना चाहिए, ये वाली बात है यहाँ पे। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय संबंध का यथार्थवादी बोध। अब हम जब बात करेंगे कौटिल्य के मंडल सिद्धांत की, तो कौटिल्य के मंडल सिद्धांत के तहत हम समझेंगे कि किस तरह से इंटरनेशनल रिलेशन के बारे में कौटिल्य ने बताया। तो काफ़ी अच्छे से कौटिल्य की पुस्तक अर्थशास्त्र में हमें अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को समझने का मतलब समझने में काफ़ी आसानी होती है। जैसे कि कौटिल्य ने काफ़ी कुछ बताया अंतर्राष्ट्रीय संबंधों के बारे में। कौटिल्य ने कहा है कि जिस देश से आपकी सीमा मिलेगी आप वो आपका स्वाभाविक रूप से शत्रु होगा, जिस देश से आपकी सीमा टकराती है। आज भी हम देखते हैं जैसे कि जो भी पड़ोसी देश होते हैं स्पेशली उनमें काफ़ी लड़ाइयाँ होती हैं। ये सारी चीज़ें आप काफ़ी बेहतर तरीके से समझेंगे नेक्स्ट वीडियोज़ में। यहाँ एक बात मैं ध्यान, यहाँ पे आप एक बात का ध्यान देना कि जो राज्य है इस, इसका आप शब्द सिंपल सा पंजाब बिहार मत समझना। यहाँ राज्य का मतलब एक पूरा का पूरा जो साम्राज्य हुआ करता था पहले, जैसे कि अशोक का जो राज्य था, हम उसे अशोक का जो साम्राज्य था उसे हम राज्य कहते हैं। तो जो साम्राज्य है, जो देश है, इसको हम राज्य के कॉन्टेक्स्ट में यूज़ करते हैं। यहाँ पर इस राज्य का मतलब पंजाब, बिहार, उत्तर प्रदेश ये नहीं होता, याद रखना, बस इतनी सी बात है। और आगे की वीडियोस जितनी भी है वो आपको पूरी तरह सारी बातें जो भी इस चैप्टर में आपको पढ़नी है वो सारी आपको सिखाएंगी, तो वो बिल्कुल एक्यूरेट वीडियो है, आप वहाँ पर देखेंगे नेक्स्ट वीडियोस में, playlist में आपको मिल जाएंगी, तो आप सारी चीज़ें समझ जाएंगे। और धर्म के टॉपिक को भी आपको इसमें पढ़ना है तो वो भी हम नेक्स्ट वीडियोस में कवर कर लेंगे। उम्मीद करता हूँ सारी बातें आपको यहाँ तक समझ में आई होंगी। तो दोस्तों प्लीज़ अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। और ये जो अर्थशास्त्र का टॉपिक है, अर्थशा-, अर्थशास्त्र में धर्म क्या है, इसको भी हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ लेंगे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.